प्रिश्ट संख्या 20 समय ही वह रंग है जो अनेक अनेक रंगों में विभाजित होता है और पठन-पाथन प्रक्रिया द्वारा फिर एक हो जाता है शब्दों के आलोक में प्रिश्ट संख्या 20 क्रिश्ट सोबती जन्म 1925 गुजरात पश्चीमी पंजाब वर्तमान में पाकिस्तान प्रमुख रचनाये जिन्दगी नामा दिलो दानिश ए लड़की समय सरगम ये उपन्यास है डार से बिछुडी मित्रो मरजानी बादलों के घेरे सूरज मुखी अंधेरे के ये कहानी संग्रा है हम हश्मत शब्दों के आलोक में शब्द चित्र और संस्मरन प्रमुख सम्मान साहित्य अकादमी सम्मान हिंदी अकादमी का शला का सम्मान साहित्य अकादमी की महत्तर सदस्यता सहित अनेक राश्ट्रिय पुरस्कार हिंदी कथा साहित्य में कृष्णा सोबती की विशिष्ट पहचान है वे मानती हैं कि कम लिखना विशिष्ट लिखना है यही कारण है कि उनके सैयमित लिखन और साफ सुथरी रचनात्मक्ता ने अपना एक नित नया पाठक वर्ग बनाया है उनके कई उपन्यासों लंबी कहानियों और संस्मरनों ने हिंदी के साहित्य संसार में अपनी दीर जीवी उपस्थिती सुनिश्चित की है उन्होंने हिंदी साहित्य को ऐसे यादगार चरित्र दिये जिनें अमर कहा जा सकता है जैसे मित्रो, शाहनी, हश्मत, आदी भारत पाकिस्तान पर जिन लेखकों ने कहानी में काल जई रजनाय लिखी उनमें कृष्णा सोबती का नाम पहली कतार में रखा जाएगा बलकि यह कहना उचित होगा कि यश्पाल के जूठा सच राही मासूम रजा के आधा गाउं और भीश मसाहनी के तमस के साथ साथ कृष्णा सोबती का जिंदगी नामा इस प्रसंग म में एक विशिष्ट उपलब्धी है प्रिष्ट संक्या 21 संस्वरन के एक शेत्र में हम हश्मत शीर्शक से उनकी कृती का एक विशिष्ट स्थान है जिसमें अपने ही एक दूसरे व्यक्तित्व के रूप में उन्होंने हश्मत नामक चरित्र का स्री जनकर एक अधभुत प भाशिक प्रयोग में भी विविद्धता है उन्होंने हिंदी की कथा भाशा को एक विलक्षन ताजगी दी संस्क्रित निष्ट तत्समता उर्दू का मांगपन पंजाबी की जिन्दा दिली ये सब एक साथ उनकी रचनाओं में मौजूद हैं मिया नसिरुदीन शब्द चित्र हम हश्मत नामक संग्रह से लिया गया है इसमें खांदानी नानबाई मिया नसिरुदीन के व्यक्तित्व रुचियों और सौभाव का शब्द चित्र खींचा गया है मिया नसिरुदीन अपने मसीहाई अंदाज से रोटी पकाने की कला और उसमें अपने खांदानी महारत को बताते हैं वे ऐसे इनसान का भी प्रतिनी ध्यत्व करते हैं जो अपने पेशे को कला का दर्जा देते हैं और करके सीखने को असली हुनर मानते हैं